मुश्कार दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज के समय में AI, Artificial Intelligence के हमारे जिंदगी में बहुत ही महत्पून भूमी का है और AI आने वाले समय में बहुत ही ज्यादा बदलाव लाने वाला है, चीजें जो हम फैनोली घंटे, दो घंटे, पाँच घंटे में करते थे AI की म जो भी features हैं उसके लिए या तो आपको pay करना पड़ेगा या आप उसके जो features यूज करते हैं वो बहुत ही limited time के लिए होता है और उसके बाद फिर payment required होती है, आज मैं आपको कैसे website के बारे बता रहा हूँ, जो कि बिलकुल free है, free of cost और ये एक नहीं इतने features हैं कि अगर मैं स इससे दो घंटे के वीडियो बनेगे, तो आएए चलते हैं, मैं सीधे दिखाता हम आपको website, उस website का URL है, tinywound.com, tinywound.com एक website है जिसमें कि आपको बहुत सारे AI tools ये कही website में free of cost हैं, और सबसे अच्छी बात ये है कि आप इसमें अपना ID बनाए या ना बनाए, ये आपके ए जिपीजी, मर्च पीडियएफ, इमेज मेरी, बलर बैकगराउंड, कलर, कलराइज फोटो, क्रॉप इमेज, एड बाजर, ब्लैक अंड वाइट, फिलिप इमेज, राइटिंग, अल्टिमेट है, मैंने खुद भी यूज किया, बहुत ही बढ़िया है, इसका है, ये से लगभग सब इसमें, जितने भी हम लोग डे-टू-डे टाइफ में यूज करते हैं, या करना चाहते हैं, वो लगभग सब इसमें अब जैसे मैं आपको एक चोड़ा सा एक्जामपल में दिखाता हूं, कि इसमें, अगर हम इस AI को यूज करते हैं, जैसे मुझे अभी एक QR करना है, उसे मुझे PDF2JPG में कनवोट करना है, यूजरी हम क्या करेंगे, उसको खोलेंगे, अगर हम Windows 10 या 11 यूज करते हैं, तो मैं simply यूज करता हूं, कि स्निपिन टूल में गया, और मैंने उसको स्निपिन उसे स्निप कर लिया, लेकिन उसकी जो क्वाइलिटी होती है, को ठीकी होती है, असे को दिक्कत नहीं होती है, लेकिन यह तो सिर्फ अगर एक पेज है, तो मुल्टिपल पेज है, तो आपको बार बार यह काम करना पड़ेगा, यहाँ पर simple है, PDF2JPG, आप इस पर क्लिक कीजे, यहाँ पर website खूली, upload from PC or mobile, मैं सीधे यहाँ पर गया, और यह मुझे यह पेज करना, मैंने सीधे यहाँ उठाके इसको यहाँ डाल दिया, अब देखेंगे, जैसे यह website convert, अब PDF को JPG में convert कर रही है, processing, just wait, थोड़ा सफ टाइम लगता है, पर इसके results बहुत अच्छे हैं, और सबसे अची बात है, देखेंगे, यहाँ पर लिख क्या रहा, free, no sign up required, no limit, किसी भी तरीके की कोई limit नहीं है, तो एक ही जगह पे इतने सारे option, एक ही website पे, यह मुझे काफी ढूंडने के बाद मिला, इसमें कि हम एक ही website पे, सब कुछ एक ही जगह पे कर सकते हैं, तो जथा कि आप देख सकते हैं, कि हमारा वह जो PDF फाइल था, वो अब JPEG में convert हो चुका है, तो मैं simply यहाँ पर download पे click करना है, जैसे मैंने download पे click किया, मेरा यह file JPEG में PDF से convert हो चुका है, बहुत ही आसान website है, इसको use करें, इसको day-to-day life में आप use कर सकते हैं, थांक यू, थांक वर वाचिं इस वीडियो, लाइक, सब्सक्राइब और बिल्क बटन जब दवाए, धन्यबाद